हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम कुछ ऐसे सेंटेंसेस देखेंगे जिनका आप अपनी डे टू डे लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। अगर आप इन्हें समझ गए तो आपको इंग्लिश बोलने में काफ़ी हेल्प मिलेगी, इससे आपकी इंग्लिश काफ़ी हद तक इंप्रूव हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इस बेहतरीन वीडियो को। यहाँ पर ये कह रही है कि हमें अपने मतभेदों को अलग रखने की ज़रूरत है, यानी इनके आपस में झगड़े चल रहे हैं, अब इनके सामने कोई प्रॉब्लम है तो कह रही है कि हम इसे मिलकर सॉल्व करेंगे, हमें अपने मतभेदों को अलग रखने की ज़रूरत है। इस इंग्लिश में बोलेंगे we need to set aside. Set aside phrasal verb का यूज होगा यहाँ पर एक तरफ रखने के लिए। We need to set aside our differences, यानी जो हमारे डिफरेंसेस हैं, डिफरेंसेस का यहाँ मतलब है मतभेदों से, जो हमारे बीच में मतभेद चल रहे हैं हमें उन्हें अलग रखने की ज़रूरत है। We need to set aside our differences. अगर हम आपस में लड़ते रहे तो इससे ना तो तुम्हें फ़ायदा होगा ना ही मुझे। कह रही कि अगर हम आपस में लड़ते रहे तो हमें दोनों में से किसी को फ़ायदा नहीं होगा, ना ही तुम्हें ना ही मुझे। इंग्लिश में बोलेंगे if we continue quarrelling with each other, if we continue quarrelling with each other, यानी हम एक दूसरे से क्वारल करते रहे, क्वारलिंग करते रहे, लड़ते रहे, झगड़ते रहे, neither you nor I will gain anything from it, ना तो इससे तुम्हें कोई फ़ायदा होगा और ना ही मुझे। If we continue quarrelling with each other neither you nor I will gain anything from it, अगर हम आपस में लड़ते रहे तो इससे ना तुम्हें कोई फ़ायदा होगा ना ही मुझे। ये समय है कि हम साथ मिलकर काम करें। It's time for us to work together, it's time for us to work together, यानी ये समय है कि हम मिलकर काम करें। It's time for us to work together. मैंने सारे मतभेदों को एक तरफ रख दिया है। यहाँ पर ये कह रही है कि हमने अभी देखा था ना, सेट असाइड का यूज़ करेंगे मतभेदों के लिए डिफरेंसेस का, तो दोबारा से यूज़ कर रहे हैं ताकि अच्छे से समझ पाओ। तो यहाँ पर ये कह रही है कि मैंने सारे मतभेदों को एक तरफ रख दिया है, यानी सब कुछ मैं भूल गई हूँ जो हुआ था। I have set aside all differences, I have set aside all differences, यानी मैंने सारे मतभेदों को एक तरफ रख दिया है। I have set aside all differences, जो पास्ट में हुआ उसे मैं भूल के आगे बढ़ गई हूँ। अब देखो इसे दो तरीके से हम कह सकते हैं। किसी चीज़ को भूल जाना, इसके लिए हमें बचपन से सिखाया जाता है, हम सीखते हैं फॉरगेट का हम यूज़ करते हैं। हम यहाँ कहेंगे आई फॉरगॉट व्हाट हैपेंड, यानी जो हुआ मैं उसे भूल गई हूँ इन द पास्ट, पास्ट में जो हुआ था मैं उसे भूल गई हूँ, एंड मूव्ड फॉरवर्ड, और मैं आगे बढ़ गई हूँ, है ना। लेकिन फॉरगेट के जिस जब आप movies देखते हो या सीरीज़ देखते हो ना, वहाँ पे ज़्यादातर फॉरगॉट का यूज़ नहीं होगा, फॉरगेट का यूज़ नहीं होगा। इसके अलावा कुछ phrasal verb होती हैं, कुछ फ्रेजेज होते हैं, मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले से देखते हैं कि देखिए जो पास्ट में हुआ उसे मैं भूल के आगे बढ़ गई हूँ। I forgot what happened in past and moved forward. या अगर हम इसे कुछ बेहतर तरीके से बोलें तो हम कहेंगे I have let go of the past. Let go of का यूज होगा यहाँ पर। I have let go of the past and moved on. I have let go of the past and move on. Let go of का मतलब है यहाँ पे भूल जाना, यानी कि जो हुआ मैं उसे छोड़ के आगे बढ़ गई हूँ। I have let go of the past and moved on, यानी जो पास्ट में हुआ मैं उसे भूल गई हूँ और आगे बढ़ गई हूँ। इस तरीके से आप इसे देख सकते हो ताकि और अच्छे समझ पाओ। कह रही कि जो हुआ मैं उसे भूल नहीं सकती। यहाँ पर तो ये कह रही है कि जो पास्ट में हुआ मैं उसे भूल के आगे बढ़ गई, तो हमने बोला I have let go of the past and moved on. लेकिन यहाँ पर ये कह रही है कि जो हुआ मैं उसे भूल नहीं सकती, तो इसको भी हम ऐसे बनाएंगे I can't let go of what happened. I can't let go of what happened, यानी जो हुआ मैं उसे भूल नहीं सकती। I can't let go of what happened, या सिंपली हम कह सकते हैं कि I can't forget what happened. I can't forget what happened, यानी जो हुआ मैं उसे फॉरगेट नहीं कर सकती, भूल नहीं सकती। मेरी उनसे कभी नहीं बन सकती। यहाँ पर बनने का मतलब है कि हमारे आपस में अच्छे रिलेशन हो नहीं सकते। कुछ लोग होते हैं ना जिनसे हमारी हमेशा लड़ाई होती रहती है, हमारी बनती नहीं है आपस में, तो इस सेंस में बात कर रही है कि मेरी उनसे कभी नहीं बन सकती। इसके लिए हम गेट अलोंग का यूज़ करेंगे। मैंने कई बार बताया है, I can, I can never, I can never get along with them, यानी मेरी उनसे कभी नहीं बन सकती। I can never get along with them, I can never get along with them, मेरी उनसे कभी नहीं बन सकती। या हम कह सकते हैं कि getting along with them is impossible for me. Getting along with them यानी उनसे बन पाना इज इम्पॉसिबल फॉर मी, मेरे लिए नामुमकिन है, यानी मेरी उनसे कभी नहीं बन सकती। Getting along with them is impossible for me. हम कभी दोस्त नहीं बन सकते। इंग्लिश में सिंपली हम बोल देंगे we can never be friends, we can never be friends, यानी हम कभी दोस्त नहीं बन सकते। We can never be friends. Friendship between us is impossible, यानी हमारे बीच में दोस्ती नामुमकिन है। Friendship between us is impossible, हमारे बीच में दोस्ती नामुमकिन है। Friendship between us is impossible. जो उसने कहा उसमें गलत क्या है। अब यहाँ पर ये उसकी बात को सपोर्ट कर रही है कि जो उसने कहा उसमें गलत क्या है। इंग्लिश में बोलेंगे what is wrong in what she said, what is wrong in what she said, यानी जो उसने कहा उसमें गलत क्या है। What is wrong in what she said. हम उसके दर्द को कभी समझ ही नहीं सकते। इंग्लिश में बोलेंगे we can't relate to her pain, we can't relate to her pain, यानी हम उसके दर्द को समझ नहीं सकते। वी कांट रिलेट, रिलेट मतलब होता है किससे रिलेट कर पाना, उसे समझ पाना। I can't relate to her pain, यानी we can't relate to her pain, हम उसके दर्द को नहीं समझ सकते। मैं यहाँ से होते वक्त उसके घर जाते हुए, यानी कि बस कहना चाह रही है कि जब मैं यहाँ से जाऊंगी उसके घर होते हुए जाऊंगी, मैं यहाँ से जाते वक्त उसके घर होते हुए जाऊंगी। इंग्लिश में हम बोलेंगे दो Phrasal verbs का यूज कर सकते हैं, तो ड्रॉप बाय और एक स्टॉप बाय, दोनों को देखते हैं। यहाँ पर कह रही है कि I drop by her place, place का यहाँ मतलब उसके घर से है। I drop by her place while leaving from here, while leaving from here यानी यहाँ से निकलते वक्त, यहाँ से जाते वक्त I drop by her place, मैं उसके घर ड्रॉप बाय करूँगी यानी होते हुए जाऊंगी। या हम बोलेंगे I stop by her house on my way out, I stop by her house on my way out. Stop by का ज़्यादा यूज़ होता है जब हम कहीं जा रहे हैं, रास्ते में कोई दुकान पड़ी, किसी का घर पड़ा, हम वहाँ होते हुए गए, तो हम स्टॉप बाय का यूज़ करते हैं। I stop by her house on my way out, मैं यहाँ से जाते वक्त उसके घर होते हुए जाऊँगी। मैं उसे समझाने की कोशिश करूँगी। I will try to make her understand, I will try to make her understand. जब भी हम किसी को समझाने की बात करते हैं तो वहाँ मेक का यूज़ जरूर करते हैं। जैसे कि मैं तुम्हें समझाऊंगा, I will make you understand, उसने मुझे समझाया, ही मेड मी अंडरस्टैंड। इसी तरीके से यहाँ पर कह रही कि मैं उसे समझाने की कोशिश करूँगी, I will try to make her understand. मुझे आदत है पूरी रात काम करने की, इंग्लिश में बोलेंगे I am use to, Working all night, I am used to. किसी चीज़ की तुम्हें आदत है, आप बोलोगे I am use to, जो भी आदत है उसके आगे जो भी वर्ब आएगी उसके आगे I N G लगा देंगे। जैसे I am used to working all night, I am used to working all night. या हम कह सकते हैं कि I am used to doing this work, मुझे ये काम करने की आदत है। या I am used to living here, मुझे यहाँ रहने की आदत है। यानी कोई कहीं पर बहुत ज़्यादा गर्मी है तो कोई मुझसे पूछ लेता है कि तुम यहाँ कैसे रह लेते हो, तो हम कहते हैं कि I am used to living here, यानी मुझे यहाँ लीव रह, लीव करने की आदत है, मुझे यहाँ रहने की आदत है। I am used to living here. इसी तरीके से यहाँ पर बता रही है कि मुझे आदत है पूरी रात काम करने की। कुछ लोगों में आदत होती है ना पूरी पूरी रात काम करने की, तो इसी तरीके से बोल सकते हैं I am used to working all night. I worked all night on it, मैंने पूरी रात काम किया, यानी किसी प्रोजेक्ट पे I worked all night on it, मैंने पूरी रात इस पर काम किया। I worked all night on it. मेरे पास पैसों की तंगी चल रही है, इंग्लिश में बोलेंगे I am running short of money. I am running short of money, यानी मेरे पास पैसों की तंगी चल रही है। I am running short of money. मैं इस मौके को नहीं गवा सकता। I can't pass up, I can't pass up this chance. मैंने परसों बताया था कि पास अप का मतलब होता है गवाना, कोई मौका मिले उसे गवाना। I can't pass up this chance, यानी मैं इस चांस को नहीं गवा सकता, इस मौके को नहीं गवा सकता।
मैं तुम्हें समझा समझा कर थक गई हूँ। इस इंग्लिश में बोलेंगे I am tired of making you understand. I am tired of making you understand, यानी तुम्हें समझा समझा के ना मैं टायर्ड हो गई हूँ, थक गई हूँ। I am tired of making you understand. तुमने मेरे सारे कमरे का बेड़ा गर्क कर दिया। इस इंग्लिश में बोलेंगे you messed up my entire room. You messed up my entire room, यानी तुमने मेरे सारे कमरे का ना बेड़ा गर्क कर दिया।